Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to my channel Panchmishali Rojdin. आज मैं आप लोगों के साथ एक नया स्टाइल का ड्रेस शेयर करने वाली हूँ, जहाँ पे मैंने ये जो चोली बनाया है वो है वन शोल्डर वाला। और ये वाला चोली मैं फ़र्स्ट टाइम बनाई हूँ मेरे gopal ji के लिए, क्योंकि सामने दुर्गा पूजा आ गया है, ज़्यादा दिन बाकी नहीं है। बंगाल में तो दुर्गा पूजा बहुत ही फेमस होता है, तो मेरे gopal ji के लिए भी नया नया ड्रेस बनाना ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये ड्रेस के लिए सीक्वेंस का फैब्रिक यूज़ किया है। तो ये ड्रेस मैंने कैसे बनाया आज मैं आप लोगों के साथ वही शेयर करने वाली हूँ। होप कि आप लोगों को ये वाला ड्रेस पसंद आ जाए, तो आप भी घर में इसको ट्राई कीजिए ज़रूर gopal ji के लिए। तो चलिए ये वाला वीडियो स्टार्ट करते हैं। चार नंबर gopal ji के लिए मैंने जो इस फैब्रिक का मेज़रमेंट लिया है वो है घेरा का। तो इसका चौड़ाई मैं बता देती हूँ आपको 3.75 इंच। ये देख लीजिए यहाँ पे है 3.75 इंच, ठीक है। और इसका जो लंबाई मैंने लिया है वो है 45 इंच। तो बाकी सारा gopal ji के लिए आप कैसे मेज़रमेंट लेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। ज़ीरो नंबर gopal ji के लिए आपको लेना है 2.75 इंच, एक नंबर के लिए 3 इंच, दो नंबर के लिए 3.25 इंच, तीन नंबर के लिए 3.5 इंच, चार नंबर के लिए 3.75 इंच और पाँच नंबर gopal ji के लिए 4 इंच। ऐसे करके आपको चौड़ाई में लेना है और ऐसे करके आप zero to ten number gopal ji के लिए इजीली मेज़रमेंट ले सकते हैं।
तो अभी मैं आपको बता देती हूँ zero to ten number gopal ji के लिए आपको लंबाई में कितना फैब्रिक लेना है। ज़ीरो नंबर gopal ji के लिए आपको ट्वेंटी फाइव इंच, एक नंबर के लिए थर्टी, दो नंबर के लिए थर्टी फाइव, तीन नंबर के लिए फोर्टी, चार नंबर के लिए फोर्टी फाइव, पाँच नंबर के लिए फिफ्टी, सिक्स नंबर के लिए फिफ्टी फाइव, ऐसे करके आपको पाँच पाँच इंच का गैपिंग रखते हुए मेज़रमेंट लेना है।
तो अभी मैं देखिए ये वाला प्लेट डाल रही हूँ यहाँ पे। तो इस फैब्रिक को आपको घने घने सी प्लीट डालना है, फिर आपको मैं यहाँ पे प्लीट डाल के दिखाती हूँ। अच्छा, पहले मैं आपको बता दूँ, इस प्लीट डालने से पहले आपको एक साइड में इसको मोड़ना है, नहीं तो ये जो सारा सीक्वेंस है निकल जाता है। तो ऐसे आप खुला मत छोड़िए, जो एक साइड से आप इसको फोल्ड कर लीजिए। डबल फोल्ड करने की कोई ज़रूरत नहीं, ये सिंगल फोल्ड करने से भी चला जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने फ्रिल डाल लिया है। फ्रिल डालने के बाद बहुत सुंदर सा लुक आ रहा है, इसका बहुत प्रीटी लुक आ रहा है। तो अभी इस घेरे के लिए मुझे नेफा बनाना है। नेफा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे प्लेन फैब्रिक का यूज़ किया है, जिसका मेज़रमेंट मैं ले रही हूँ। अपने ये जो ड्रेस आया है इसका जो कमर आया है पाँच इंच का, उससे एक इंच ज़्यादा, हाफ हाफ इंच करके दोनों साइड से आपको हर एक gopal ji के लिए नेफा का फैब्रिक लेना है। तो अभी आपको मैं बता देती हूँ
gopal ji का कमर कितना लेना है आपको। जो हम प्लीट डालते हैं, प्लीट डालने के बाद ये जो फैब, ये जो कमर आता है, इसका आप ज़ीरो नंबर gopal ji के लिए लेना है तीन इंच, एक नंबर के लिए साढ़े तीन इंच, दो नंबर के लिए चार इंच, तीन नंबर के लिए साढ़े चार इंच, चार नंबर के लिए पाँच इंच और पाँच नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच। अभी देखिए नेफा बनाने के लिए आपको फैब्रिक को बैक साइड से एक बार सिलना है, फिर आपको ऐसे करके सीधा करके ये वाला फैब्रिक आपको पलट कर सामने लाना है, फिर इसको एक फोल्ड लगा के यहाँ से सिल देना है। तो ठीक है, ये वाला नेफा मेरा हो गया। यहाँ पे देखिए मैंने डोरी डाल के एक साथ में नेफा सिल दिया है। तो बहुत सुंदर सा लुक आया है और इसका फिनिशिंग भी बहुत अच्छा तरीके से आया है। अगर आपको ये वाला नेफा और भी डिटेल्स में देखना है, मेरे चैनल में बहुत सारा वीडियोस हैं ये नेफा बनाने की, आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, तो आपको और भी अच्छे तरीके से नेफा बनाना समझ आ जाएगा। तो चलिए अभी इसका चोली बनाते हैं। चोली बनाने के लिए मैंने दो फैब्रिक लिया है, एक अस्तर का फैब्रिक लिया है और एक सीक्वेंस का फैब्रिक, और दोनों का मेज़रमेंट सेम है। अभी मैं आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। ज़ीरो नंबर gopal ji के लिए आपको लंबाई में लेना है साढ़े तीन इंच, एक नंबर gopal ji के लिए चार इंच, दो नंबर gopal ji के लिए साढ़े चार इंच, तीन नंबर के लिए पाँच इंच, चार नंबर के लिए साढ़े पाँच इंच और पाँच नंबर gopal ji के लिए छः इंच। ठीक है, तो ये वाला फैब्रिक देखिए, इस दोनों का सेम मेज़रमेंट है। और यहाँ पे चार नंबर gopal ji के लिए मैंने जो मेज़रमेंट लिया है वो है लंबाई में साढ़े पाँच इंच, चौड़ाई में मैंने ले लिया है इसका मेज़रमेंट 2.75 इंच, ये आप देख सकते हैं यहाँ से। तो अभी मैं सारे gopal ji के लिए आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। ज़ीरो नंबर gopal ji के लिए आपको लेना है 1.75 इंच, एक नंबर gopal ji के लिए दो इंच, दो नंबर gopal ji के लिए आपको लेना है टू पॉइंट टू फाइव इंच, तीन नंबर gopal ji के लिए टू एंड हाफ इंच, चार नंबर gopal ji के लिए 2.75 इंच और पाँच नंबर gopal ji के लिए आपको लेना है तीन इंच। यहाँ पे देख लीजिए, ये जो दोनों फैब्रिक मैंने लिया है, इन दोनों को पहले इसको सिलाई करके जोड़ना है। तो सिलाई करने के लिए अस्तर का तो कोई फ्रंट एंड बैक नहीं होता है। तो यहाँ पे जो सीक्वेंस का मैंने फैब्रिक लिया है, इसको पलट के जो उल्टा साइड है, उल्टा उल्टा साइड से इस अस्तर को पहले आपको तीनों साइड से सिलाई कर देना है। फिर इसको ये देखिए मैंने सीधा कर लिया है। ठीक है, अभी सीधा करके इसको चारों फोल्ड लगाना है, एकदम से चारों फोल्ड लगा के यहाँ से छोटा सा नेक का कट लगाऊंगी मैं।
ज़्यादा बड़ा मत लगाइए, एकदम छोटा सा, ठीक है। ये देखिए छोटा सा मैंने गोल लगा दिया है यहाँ पे। अभी इसको वन शोल्डर वाला जो शेप आता है वो लगाना है मुझे। तो ये वन शोल्डर वाला शेप लगाने के लिए यहाँ पे देखिए, पहले इसको ऐसे करके फोल्ड कर लीजिए, फिर एक ड्रॉ कर ड्रॉ करना है आपको शेप। तो यहाँ पे ये एक शोल्डर को आपको ऑफ करना है, यहाँ से देखिए ऐसे करके आपको ड्रॉ करना है। फैब्रिक का कलर बहुत डार्क है तो शायद आपको दिखाई नहीं दे रहा है ये जो मैं ड्रॉ कर रही हूँ। तो ये देखिए मैं पास से आपको दिखा रही हूँ, ऐसे करके मैंने ड्रॉ किया है। तो अभी इसका मैं कट लगाऊंगी। बस मैंने ये कट लगा दिया है, आ गया है मेरा शेप। तो ये है एक शोल्डर वाला जो शेप आता है, तो ये है चोली का शेप। तो ऐसे करके आपको यहाँ पे एक सील देना है। तो देखिए ये बैक साइड से मैं दिखा रही हूँ आपको, और ये है सीधा साइड जहाँ पे मैंने ये पूरा सिलाई करके इसका फिनिशिंग दे दिया है। और ये हो गया है मेरा चोली। इसको आप प्लेन भी रख सकते हैं और इसको आप डेकोरेशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डेकोरेशन कर दिया है। ये देखिए मेरे पास थोड़ा सा फ्लावर्स था जो मेरे ही बना हुआ था, मेरा हैंडमेड फ्लावर्स है। तो ये सारा फ्लावर्स मैं यहाँ पे तीनों लगा दिया है और मैं आपको दिखाती हूँ कैसा फ्लावर्स था मेरे पास। और ये एक डोरी भी लगा दिया है मैंने, जो ऐसे करके आप चोली को पहना सकते हैं और पीछे से बांध सकते हैं इसको। तो देखिए ये वाला चोली एकदम रेडी हो चुका है। अभी देख लीजिए पूरा टोटल लुक कैसा आ रहा है इसका, बहुत ही सुंदर आ रहा है। और मुझे पता है कि ये मेरे gopal ji को पहनाने के बाद बहुत ही सुंदर लगेगा उनको, लेकिन मैं अभी नहीं पहनाऊंगी उनको, मैं पूजा के टाइम पे ही पहनाऊंगी। तो इसलिए अभी मैं फ़िलहाल दिखा नहीं रही हूँ आपको कैसे लग रहे हैं वो। वो एकदम पूजा के टाइम एक ड्रेसअप करने के समय पे मैं एक वीडियो, वीडियो डालूंगी आप लोगों के लिए, आप देखिएगा कैसे उनका श्रृंगार होता है ये ड्रेस पहन के। आई होप आपको भी ये अच्छा लगा है ये वाला ड्रेस, और आप भी घर में ये ट्राई करें। ये वाला चोली एकदम नया है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें अपने gopal ji के लिए, और ऐसे एक सुंदर सा ड्रेस उनको भी पहना के देखिए कैसे सुंदर लगता है। तो तब तक के लिए आप सभी अच्छे रहे, स्वस्थ रहे। हरे कृष्णा, राधे राधे।